नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exambook चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब ये आपने कल जो मेरी वीडियो थी वो तो आपने देख ही ली होगी कि भर्ती बोर्ड ने जो है शासन से अनुमति मिल गई है उनको, और शासन ने ही उनसे जो है लगभग साढ़े तीन हज़ार पद और इंक्रीज़ करने के लिए उनको जो है रिकमेंडेशन किया है। तो लगभग नौ हज़ार चार सौ चौरानवे पद के करीब जो हैं वो लगभग साढ़े नौ हज़ार पद सब इंस्पेक्टर के जो हैं वो हाँ, अब उनके लिए भर्ती होगी। तो उस वीडियो को आप देख लीजिए, बहुत ही आ, मैंने जो है अच्छी वीडियो बनाई है वो, उसको जाके आप देख लीजिए। अब इसके बारे इस वीडियो में क्या बात करने वाला हूँ, देखिए जो मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी Cutoff की, ठीक है, उसमें बहुत सारे बच्चे असहमत थे और लेकिन मैं तो वेट कर रहा था कि कब ये पूरा एग्ज़ाम हो जाए और जब जब जाके फाइनल Cutoff आएगी तब उनको पता चल जाता। लेकिन अब मैं बात करूंगा जब पद ये सौ नौ हज़ार पाँच सौ हो गए हैं तो Cutoff कितनी जाएगी और तैयारी किस हिसाब से करनी है। सबसे पहले मैं उन बच्चों को थोड़ा सा बताना चाहता हूं जो Cutoff को ये कहते हैं कि पहले पेपर हो जाने दीजिए, ये होने दीजिए। देखिए होता क्या है कि हमारे और आपसे कहने से कुछ नहीं होता। जब आप लोग पढ़ रहे हैं तो हम लोग, हम जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं कि भाई बहुत सारे पेपर एनालाइज करते हैं, पिछले साल का पेपर एनालाइज करते हैं और बोर्ड का जो सिर्फ UPSI का नहीं बहुत सारे एग्जामों को एनालाइज करके फिर ये बताते हैं कि किस तरीके से, क्योंकि देखिए कोई बहुत चमत्कारी परिवर्तन नहीं आता है Cutoff में, इतना हमेशा ध्यान ध्यान रख लेना है। या तो भर्ती बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाए तब कुछ परिवर्तन आता है, तो बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं होते हैं, इसीलिए पुराने पेपर को देखा जाता है, इसलिए पुरानी Cutoff को देखा जाता है, जिससे कि हम थोड़ा सा उससे बेटर कर सकें, ठीक है। तो ये 9500 पदों के बाद जो है Cutoff पे क्या असर पड़ेगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ये जो Cutoff बताऊंगा ये इसमें सहमत नहीं होंगे, तो मैं बस उनसे यही कहना चाहता हूँ कि आप जो मैं Cutoff बताऊँ बस उससे ऊपर आप क्वेश्चन रखना, तो आप आपका जो है अपने आप आपको समझ में आ जाएगा। और मैं अभी बात नहीं कर रहा, अभी तो मैं बस ये बता रहा हूँ कि आपको कट आपको Cutoff देखने के बाद आपको तैयारी किस लेवल पे ले जानी है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं जनरल कैटेगरी। तो भाई जनरल कैटेगरी में जो है अब पद हो जाने के होने के बाद जो है देखिए लगभग 101 क्वेश्चन पे आपकी मेरिट Cutoff गई थी, 101 क्वेश्चन। मैं इसमें बात करूंगा सिर्फ क्वेश्चन की, मैं नंबर की बात नहीं करूंगा, ठीक है। 101 क्वेश्चन पे गई थी आपकी जनरल कैटेगरी, ठीक है, आपका जो है 2016 वाली वैकेंसी में, ठीक है। अब उसमें 3307 वैकेंसी थी, जिसमें लगभग जो है आपका अट्ठाईस सौ के करीब वैकेंसी जो है फिल करी गई थी, ठीक है। अट्ठाईस सौ के करीब आ, के करीब चौबीस सौ सॉरी चौबीस सौ वैकेंसी जो है फिल करी गई थी, बाकी का सब खाली छूट गया था। तो चौबीस सौ वैकेंसी के बाद भी उनकी एक सौ एक एक सौ एक पे गई थी, ठीक है। अब इस समय क्या हो रहा है, तैंतीस सौ सात गुणा तीन कर दो, तीन गुना ज़्यादा वैकेंसी है, ठीक है, तीन गुना ज़्यादा वैकेंसी है। कल जो जो भर्ती बोर्ड की जो एडीजी हैं उनकी जो वीडियो आई उसमें उन्होंने एक चीज़ कॉमन कही, एक चीज़ आप ध्यान से समझिएगा। जब वो ये कह रहे थे कि 6130 पदों पर भर्ती हो रही है तब भी 10 लाख फॉर्म भरे जाने हैं, और अब 9500 पे जो भर्ती हो रही है तब भी 10 लाख फॉर्म भरे जा रहे हैं। मतलब कहने का ये है कि क्योंकि एक तरीके से वो जो है कंपटीशन को उतने उसी लेवल पे नाप के चल रहे हैं, ठीक है। तो वो ये मान के चल रहे हैं कि लगभग जो है दस हज़ार फॉर्म, दस लाख जो है फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। और इतना सबको पता होता है कि दस लाख में से दस लाख बच्चे कंपटीशन में नहीं होते हैं। बहुत सारे बच्चे, लगभग सत्तर परसेंट बच्चे जो होते हैं, जो थोड़ा सा कंपटीशन को थोड़ा नॉलेज होगा वो अपने आप समझ जाएगा। सत्तर परसेंट बच्चे, सत्तर से पचहत्तर परसेंट बच्चे जो होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ भीड़ बढ़ाने वाले होते हैं, ठीक। तो आपका कंपटीशन कितने लोगों में होगा? मात्र तीन लाख बच्चों में आपका कंपटीशन होगा, तीन लाख बच्चे, ठीक, इसमें आपका कंपटीशन होगा। अगर इसको आप लगभग डिवाइड करते हो ना नौ हज़ार पाँच सौ से, ठीक, तो आपका लगभग तीस, आपका जो है सत्ताईस अट्ठाईस बच्चे पे एक सीट बैठती है, ठीक, सत्ताईस या अट्ठाईस बच्चे पे बच्चे पे एक सीट बैठती है, तीस के तीस, ठीक। तो इससे आपको ये पता चल रहा है कि कहाँ पर आपकी Cutoff को जाने वाली है, ठीक। तो इसमें मैं बताता हूँ, जनरल कैटेगरी में पचानवे से सौ, उसके बाद चलते हैं ओबीसी। ओबीसी में नब्बे से पचानवे क्वेश्चन अगर आप कर लेंगे तो आपको आराम से सीट मिल जाएगी, ठीक है। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हैं कि वो सिविल लें, पीएससी लें, क्या लें। ये मैं Cutoff बता रहा हूँ, ये सब इंस्पेक्टर सिविल पुलिस की बता रहा हूँ, पीएससी वगैरह की तो और भी डाउन जाने वाली है। और जिसको ज़्यादा प्रॉब्लम हो, जिसको ज़्यादा ये Cutoff कम लग रही है, तो भाई एग्ज़ाम दो और जब फाइनल में आएगा ना तब पता चल जाएगा। क्योंकि भैया दो दो फिल्टर लगा रखे हैं इन्होंने, रिटर्न का फिल्टर सबसे बड़ा है, उसके बाद दौड़ का भी फिल्टर है। दौड़ को फिल्टर मान के चलना, दौड़ में इतने बच्चे फेल होते हैं जितने आप, आप अनुमान भी नहीं लगा सकते हो, ठीक है ना। जिन्होंने कभी ज़िंदगी में ग्राउंड नहीं देखे, जिनका वजन एक सौ बीस बीस तीस तीस किलो है और अचानक कभी प्रैक्टिस करी नहीं, सीधे ग्राउंड में पहुंच गए, ये सोच के कि हम पहले ही बार में दौड़ निकाल लेंगे, ठीक है। बस वो चौथे पाँचवें चक्कर में ज़मीन पर गिरे हुए दिखाई देते हैं, ठीक है। बहुत बड़ा फिल्टर है। ग्यारह हज़ार इक्यानवे जो है दौड़ में दौड़ाए गए थे और मात्र पैंसठ सौ लड़के पास हो पाए थे दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार सोलह वाली वैकेंसी में सब इंस्पेक्टर की। तो एक चीज़ याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो ओबीसी की जो, जो है वो नब्बे से पचानवे क्वेश्चन के करीब जाएगी, उससे ऊपर नहीं जाएगी, ठीक। उसके बाद चलते हैं ईडब्ल्यूएस पे। ईडब्ल्यूएस का आप जितने भी एग्जाम हुए हैं अभी तक सबका देख लीजिए, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की लगभग लगभग सेम जा रही है और हो सकता है ईडब्ल्यूएस की थोड़ी बहुत कमी जा रही हो, ठीक है। और जो लोग ये सोच रहे हैं कि ईडब्ल्यूएस वाले ईडब्ल्यूएस में फाइट करेंगे या फिर उनकी नहीं जाएगी, अभी यूपीएससी का पेपर का रिजल्ट आया है प्री का, उसमें लगा के देख लीजिए, ओबीसी से भी कम गई है उसकी Cutoff, ठीक है। किसी का भी उठा के देख लीजिए, मैं तो ये नहीं कह रहा हूँ। आप कहेंगे यूपीएससी तो बहुत बड़ा एग्जाम है, लेकिन एग्जाम एग्जाम होता है, प्री का जो एग्जाम होता है उसकी बात कर रहा हूँ, उसमें भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, ठीक। तो ईडब्ल्यूएस की भी नब्बे से पचानवे तक आपका Cutoff चली जाएगी आराम से, ठीक है। उसके बाद चलते हैं एससी के, एससी अस्सी से पचासी से ऊपर की इस पर Cutoff नहीं जानी है, ठीक। ये जो मैं, मैं बात कह रहा हूँ ना, मैं बहुत ज़्यादा मतलब बहुत सारा एक तरीके से मैंने इसको रिसर्च करके आर एन डी करके तब मैंने इस चीज़ को निकाला है। अस्सी से पचासी तक इससे ऊपर नहीं जाएगी एससी, ठीक। और एससी के जो बच्चे बहुत होनहार होंगे वो जनरल कैटेगरी में तो सीट मारेंगे ही मारेंगे, वो तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ओबीसी में भी यही होता आया है, ठीक। दो हज़ार ग्यारह सोलह वाली वैकेंसी में भी यही हुआ था। एस टी, एस टी अस्सी पचासी, देखिए एस टी के साथ क्या क्या प्रॉब्लम है। एक तो एस टी की जनसंख्या उत्तर प्रदेश में नहीं है, कुल मिला के बहुत कम वैकेंसी, बहुत कम जनसंख्या है। अब आप ये लगा लीजिए दो हज़ार सोलह की वैकेंसी मात्र एक लड़का शेड्यूल ट्राइब से हुआ है, आप ये लगा लीजिए। और जितनी जितनी मैं Cutoff बता रहा हूँ एससी की, उतनी ही Cutoff आपकी जाने वाली है गर्ल्स की, ठीक है। गर्ल्स की गर्ल्स की जो Cutoff है वो इतनी जानी है, अस्सी से पचासी, इससे ऊपर नहीं जाएगी। गर्ल्स के लिए मैं बताना चाहता हूँ, गर्ल्स की फाइट सिर्फ सिविल पुलिस में होती है। आप कंफ्यूज मत होइए कि आपको ऐसे एफ एस एस ओ या आपको पी एस सी मिलेगी। ये दो जो पोस्ट हैं ये आपके लिए नहीं है, सिर्फ सिविल पुलिस में है, ठीक है। आपका जो सिविल पुलिस में दरोगा का जो वर्क होता है फीमेल का, वो मैं अभी एक दो दिन में वीडियो डाल दूंगा। और प्लाटून कमांडर की वीडियो मैं डालने वाला हूँ कल, उसको मैं हंड्रेड परसेंट डाल दूंगा। वो डिटेल वीडियो है, आपको बहुत चीज़ें जो है नई उसमें देखने को मिलेंगी, ठीक है। आप तैयारी का सीन समझते हैं, ठीक है। आप तैयारी समझ लीजिए भाई, जब हमने Cutoff जान ली, अब तैयारी, तैयारी का मतलब यह है कि अभी भी मैं आपसे कह रहा हूँ, ठीक है। देखिए ये वैकेंसी ज़्यादा बढ़ने का मतलब ये होता है कि जो बच्चे जो बच्चे कमज़ोर थे, जिनकी जिनकी तैयारी एवरेज से भी कम थी, अब उनका भी सिलेक्शन पक्का हो गया है, ठीक। आपको ना तो दस लाख बच्चे दिखने चाहिए, ना आपको नौ हज़ार पाँच सौ सीट दिखनी चाहिए। आपको सिर्फ एक चीज़ दिखनी चाहिए, वो है एक सीट, ठीक है। आपको एक ही सीट दिखनी चाहिए भाई, ऐसा थोड़ी ना है कि आप तीन सीट ले जाएंगे, नहीं, सीट एक ही ले लेनी है आपको। तो आपको सिर्फ एक नंबर पे आपको फोकस करना है कि मुझे एक सीट नौ हज़ार पाँच सौ में से एक मेरी सीट है, बाकी चाहे किसी को भी नौकरी मिल जाए मुझे कोई मतलब नहीं, मेरी एक सीट पक्की होनी चाहिए, ठीक है। तैयारी, अब तैयारी की बात करते हैं। तो तैयारी की बात भाई ये है कि अब आपको जो है कट पिट के जो भी कर करा के आपको जो है सौ क्वेश्चन, अभी भी मैं आपसे पिछली वीडियो की बराबरी कह रहा हूँ, सौ क्वेश्चन आपको ठीक करके आने हैं। उसमें आप हंड्रेड परसेंट श्योर मतलब हो जाएंगे कि मेरा सिलेक्शन पक्का ही है। जिस दिन रिटर्न दे के आओ सौ क्वेश्चन ठीक हो, बस सोच लेना, घर में कह देना मैं दरोगा बनना हूँ, ठीक, बस हाँ दौड़ लगा लेना, ठीक है ना। तो ये चीज़ है, हंड्रेड क्वेश्चन अगर आप ठीक करके आ गए। देखिए मैं ये क्यों कहता हूँ बार बार, अब आप कहेंगे यार आप तो अस्सी बता रहे हो, अस्सी पचासी की अस्सी की बता रहे हो और उसके बाद कह रहे हो सौ। मैं इसलिए कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ अस्सी से लेके और सौ तक इस पर सारे बच्चों का सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक। दूसरा, अब जो बात आ रही है वो ये आ रही है कि भाई दौड़ किस तरीके से होगी या फिर दौड़ में कितने बच्चे फेल होंगे, उससे कोई मतलब नहीं, इतना आपको स्कोर करना ही करना है, ठीक। कन्फ्यूज़न पता है कब होता है? जब आपके नंबर ऐसे होते हैं कि उस नंबर में ना तो आप दौड़ सकते हो ना ही आप रुक सकते हो, मतलब बिल्कुल बाउंड्री पे, ठीक। तो मैं ये चाहता हूँ कि जो मेरे चैनल से बच्चे जुड़े हुए हैं या फिर जो भी बच्चे मुझे देख रहे हैं वो अपना श्योर शॉट मार के आए। और मैं सही बताऊँ आपको, सौ क्वेश्चन ठीक करके आना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है और बहुत कोई बहुत सरल बात भी नहीं है, ठीक। मैं इतना कह देता हूँ नाइन्टी परसेंट इसमें वो बच्चा सेलेक्ट होगा जो एवरेज होगा। देखिए लो जो बच्चे हैं उनका कंपटीशन उनके लिए बनाई नहीं है, हायर बच्चों का तो सिलेक्शन पक्का ही होता है, लेकिन नब्बे परसेंट बच्चे जो सिलेक्टेड होते हैं वो नब एवरेज ही बच्चे होते हैं, ठीक। आप जिन बच्चों का मैथ भी कमजोर है उनका भी सिलेक्शन हो जाएगा, क्यों? Cutoff निकाल, वो सेक्शनल Cutoff निकाल लो बस।
जैसे बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ये था कि थर्टी फाइव पहले पचास परसेंट था, दो हज़ार सोलह में अब थर्टी फाइव परसेंट हो जाएगा तो हाँ कंपटीशन तो कहीं कमी नहीं हो रहा है। आप देखते जाइए, नॉर्मलाइजेशन भी होगा इसमें, लेकिन जो पिछली 2016 की जो जो वैकेंसी से जो गड़बड़ियाँ हुई हैं, ठीक है, वो इस बार आपकी नहीं दोहराई जाएँगी, जिससे कि आज भी वो कोर्ट में फंसा हुआ है केस। ठीक, thirty five percent fifty percent, वो मैं मानता हूँ आपको कि हाँ फिफ्टी परसेंट क्वालिफाई करना बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है, लेकिन आप ये भी तो सोचिए वैकेंसी कितनी बढ़ गई यार, नौ हज़ार चार सौ चौरानवे वैकेंसी बहुत होती हैं। अपने अपने पिताजी से पूछना, अगर दादाजी जिंदा उनसे पूछना कि जब से इतिहास उत्तर प्रदेश का बना है तब तक, तब से इतनी वैकेंसी आई है, ठीक है। और जब आपके पड़पोते हो जाएंगे उनसे भी यही पूछ लेना कि कभी इतनी वैकेंसी आई, कभी इतनी वैकेंसी ना आई है ना आएगी, ठीक है। और तैयारी कैसे करनी है उसके लिए मैं आपको बता चुका हूँ कि हर तरीके की जो भी है, हिंदी की क्लास, आपका जीएस की क्लास, जीएस में सबसे ज़्यादा बच्चों को डर लग रहा है, मैं ये कहता हूँ जीएस सबसे सिंपल है, ठीक। आप चैनल से जुड़े रहिए, आपको आपको दरोगा में फेल नहीं होगे, ठीक। आप सेक्शनल Cutoff आप आराम से निकाल लोगे और अच्छे स्कोर भी कर ले जाओगे, ठीक है ना। मैं एक दो दिन में सारी की सारी क्लासेज जो हैं वो शुरू कर दूंगा। बहुत सारे, मैं पहले ये चाहता हूँ कि जो मेरे कंटेंट मेरे चैनल पर पड़ा हुआ है पहले से प्लेलिस्ट में, आप चैनल पहले जाके उसको देख लीजिए, ठीक। जीएस चाहे जेल वार्डन की हो, चाहे एस सब इंस्पेक्टर की हो, चाहे एएसआई की हो, सारी जीएस सेम होती है। बस इतना अंतर होता है कि सब इंस्पेक्टर में संविधान ज़्यादा आता है तो संविधान के लिए मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, ठीक है। एक एक चीज़ क्लियर करवा दूंगा, वहाँ पर आपको एक भी क्वेश्चन गलत करके नहीं आओगे, एक एक चीज़, ठीक। डेप्थ में आपका इतनी बढ़िया आपको जो है चीज़ें समझा दी जाएंगी, तो आप बिल्कुल चिंता मत करिए, ठीक है। बस खुद सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा फोकस करिए। देखिए फिजिकली जो कोचिंग सेंटर थे वो सारे बंद हैं, अब आपको कुल मिला के आपको जो है डिपेंड होना है किस पर, ऑनलाइन क्लासेस पे, और ऑनलाइन क्लासेस में भी बहुत सारी भीड़ है, ठीक है। तो मैं बस इससे आपसे ये चाहता हूँ जो ऑथेंटिक चीज़ें और जो सिर्फ डेडिकेटेड हो, मैं ये नहीं कहता हूँ आप मेरे चैनल पर जुड़िए, अभी सब अनसब्सक्राइब करिए, अभी चले जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्योंकि मैंने ये चैनल कोई ऐसा तो है नहीं कि मैंने ये इसलिए खोला है कि भाई सिलेक्शन मैक्सिमम हो, अच्छा लगेगा कि यार बताओ कितने लड़कों और कितने लड़कियों के कंधे पे दो स्टार लगा के घूम रहे हैं। आप चार जगह ये तो कहोगे ना कि हाँ यार वो चैनल जो है अच्छा है, उस पर ठीक ठीक बातें बताई जाती हैं, या ठीक उस पर चीज़ें थी, उस पर मेरे को नॉलेज भी मिली और मेरा एग्ज़ाम भी पास हो गया। तो ये चीज़ जो है आप ध्यान रखिए, ठीक है। जो जो सिर्फ और सिर्फ आपको बेवकूफ़ बनाते हैं बहुत सारे चैनल के एक ही चीज़ को चार तरीके से बताना, चार तरीके से करना, वो चीज़ ठीक नहीं है, वो तो उनका एक बिजनेस मॉडल बन चुका है, ठीक है। मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये सत्य है, अगर आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आगे हम मिलते रहेंगे इसी तरीके से, और जैसे क्लासेस मैं डालना शुरू करूँगा, वैसे मैं काफ़ी क्लासेस डाल डाल रहा हूँ एक एक दो, लेकिन अब कंटिन्यू बेसिस पे आएंगी, तो आप जाके उसको ज़रूर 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 देखिए। Thank you दोस्तों।